अब एक्शिवली बाउम केलोरी मेटर जो है it is a apparatus apparatus किसके लिए यूज़ किया जाता है it is used it is used to measure to measure enthalpy of combustion enthalpy of combustion अब आगे बढ़ने से पहले आपने ये सोचे है कि की चीज़ को experimentally determine करना असान है formation या combustion मैं एक एक्जाम पर समझाता हूँ जैसे अगर मालो मुझे CH4 का formation देखना हो तो मुझे reaction क्या करानी पड़ेगी carbon plus hydrogen ठीक ना और combustion देखना हो तो CH4 plus O2 से CO2 और water ठीक अब अगर मालो मैं कोई अपरेटर सेयार करूँ जिसमें carbon को hydrogen के साथ mix कर दो क्या एक ही compound बन सकता है CH4 impossible ठीक है carbon और hydrogen के combination से कई तरह के hydrocarbon बन सकते हैं तो किसी भी compound का जिसे benzoic acid है अब मैंने अभी example लिया था तो benzoic acid बनाने के लिए graphite hydrogen और oxygen मिला कर रखें तो क्या benzoic acid बन जाएगा नहीं बनेगा वो theoretically expression लिखने के लिए है पर ऐसा नहीं है कि ऐसी कोई reaction हम करवा रहे हैं practically और इसे हम benzoic acid बनाने में capable है यह होना एकदम एक तरह से impossible बात है क्योंकि carbon hydrogen oxygen से कोई यह compound बनता है इतायल एकदम बनता है हजारों compound है तो formation कराना difficult है compound का, hydrocarbon का या किसी और compound का बजाए की combustion की तो करते क्या है कि combustion निकाल लेते हैं हर compound का जिसे मैंने एक निवारिकल करवाया भी calculate formation of benzoic acid और बागी मैंने तीन डेटा दे दिये combustion के उनकी help से मैं formation निकाल सकता हूं न बहलो मैं इस चीज़ को थोड़ा सा ऐसे बताता हूं मानलो मैंने CH4 का combustion करवा दिया CO2 प्लस H2 ठीक है तो इस reaction में energy मानली यह delta HX है तो मैं इस X को कैसे लिखूंगा delta formation of CO2 प्लस delta formation balance नहीं किया हमने 2H2O 2 delta formation of H H2O minus delta formation of CH4 प्लस 0 ले दिया हमने standard state में इसके लिए अब अगर मानलो 2O2 जो तो वो तो 0 कर दिया हमने पोटो तो लिखा ही नहीं ना मैंने तो इन दोनों का formation minus इनका formation जिसमें यह जीड़ा अगर मानलो experimentally हमने यह निकालना है तो hydrogen का combustion करवा के यह निकाल लूँगा और carbon का combustion करवा के यह निकाल लूँगा मैं combustion की तर्म में लिख दूँगा कैसे लिखूंगा combustion की तर्म में डेल्टा यहां से इसकी तर्म में का reaction यह है जिसे formation करना है मुझे carbon plus hydrogen से CH4 यह मालूम करना हम तो तो डेल्टा H बराबर डेल्टा combustion of carbon plus two delta combustion of hydrogen minus delta combustion of CH4 अब प्रक्तिकली यह तीनों मालूम करकर मैं क्या निकाल सकता हूँ formation तो conclusion में क्या बोल रहा हूँ कि अगर हम experimentally बात कर रहे है तो कौन सा प्रोसेज ज्यादा असान है combustion से energy मालूम करना formation की तुल्ला में जब हम सभी का combustion निकाल लेते हैं तो उसकी साहिता से मैं formation भी निकाल सकता हूँ numerically जिसा मैंने अभी question करवाया था तो हमारा यह जो operator से bomb calorimeter it is used to measure enthalpy of combustion अब इसमें क्या करते हैं एक इस तरीके से close हमने container लिया इस close container को हमने चारों तरफ से प्लास्टिक वाले cover करकर एक प्लास्टिक का एक box है एक तरह से ठीक ना इसमें हमने पानी बरा हुआ है ठीक यह चीज क्या है this is called as insulation insulation कैसे करते हैं प्लास्टिक बर के प्लास्टिक की एक मोटी परत है तो इसको हमने बोल दिया कि this is insulation और इस बरतन में जिसे टव है इसमें पानी भरा हुआ है अब हम क्या करते हैं इसके अंदर कि इसके अंदर हम जो है एक steel का box रखते हैं एक हम इसके अंदर रख देते हैं steel का box इस तरीके से a box made of steel steel box किसी और metal का भी ले सकते हैं इस steel box में एक छोटे से pocket में हम यहां रख देते हैं fuel और इस पूरे steel box में हम oxygen भर देते हैं high pressure पर तो यह बाहर किया हमने हमने बाहर क्या किया कि इस चिल का बोक्स था उसमें हमने क्या किया फ्यूल रखा थोड़ा सा और उसमें हमने किसी oxygen cylinder की help से तेज प्रेशर पर oxygen gas भर के रख दी जिसे balloon में भर के रख देता ह। अब oxygen क्यों भरी मैंने ताकि यह fuel जल जाए जलाने के लिए मुझे क्या चाहिए यहाँ पर ignition wire चाहिए तो यहाँ से wire बाहर connect कर देते हैं एक डिब्बा यहाँ बना देते हैं और उसे wire बाहर निकाल देते हैं इस wire को connect कर देते हैं बैटरी से जैसे ignition on करेंगे यहाँ पर क्या होगा current generate होगा spark plug के बीच में और इसको fuel को बानते कहां है exactly ऐसे रखते नहीं है इसको यहाँ पर connect करके यह fuel लग देते हैं तिस इस fuel जिसको जलाना है दोनो wire के बीच में fuel लखा हुआ है जैसे current pass करेंगे spark generate होगा spark generate होगा तो combustion होगा oxygen पड़ी हुए पहले से high pressure पे enough quantity में तो यह पूरा जलकर CO2 में convert हो जाएगा CO2 और water hydrocarbon के लिए case बात कर रहा हूँ तो बात समझे इस fuel को जला रहे है oxygen की साहिता से बाहर spark लगा अब क्या होगा जब भी combustion होता है energy release होती because combustion is exothermic process जो energy release होगी वो इस पूरे का temperature बढ़ाईगी यहाँ पर हमने रग दिया thermometer अब thermometer जो है इसका temperature शुरू में T1 होगा बाद में T2 हो जाएगा temperature बढ़के तो मैं यह कह रहा हूँ कि before combustion before combustion जो है हमारे पास temperature था T1 Kelvin और after combustion मेरे पास temperature होगा T2 Kelvin तो heat released कैसे निकालूँगा heat released Q is equal to C delta T मैं से क्या लिख सकता हूँ C T2 minus जो C मैं यहां लिख रहा हूँ it is total heat capacity total heat capacity ठीक जो heat release हुई वो दो चीज़ों ने ली एक तो water ने और एक इस steel के box ने तो मैं चाहूँ तो इस energy को दो पार्ट में तोड़ रहा हूँ Q is equal to N C bomb delta T plus N water sea water delta T N bomb N bomb का क्या मतलब है? mole mole कैसे निकालेंगे हम? जो box है इस box का weight मुझे पता है steel का बना हुआ है तो molar mass से divide करके mole निकाल सकते हूँ या फिर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ mass bomb specific heat of bomb into delta T plus mass water specific heat of water delta T अगर वो question में total heat capacity of bomb बोल दे तो ये फांग बोला यूज़ कर लोगा अगर वो question में molar heat capacity दे steel की और water की तो ये यूज़ कर दूँगा और अगर वो हमें specific heat दे दे पर ग्राम वाला तो में फामूला MS delta T यूज़ करके mass रखके और ये unit say use कर निये मैं यहां से heat release निकाल दूँगा क्यों आगही बात समझ में यह इट कैसे रिलीज हुई है इसके जलने से जो energy release हुई यह insulation इसको बाहर नहीं जाने दे रहा है सारी energy अंदर के अंदर ही रही उसने क्या किया energy ने इसका temperature बढ़ाया इसका temperature बढ़ाया और temperature कहां से कहां तक बढ़ा दिया T1 से लेकर T2 ठीक अब suppose करो जो हमने fuel लिया है fuel taken मैंने suppose करो X gram fuel लिया है तो moles of fuel कितना होगा is equal to X upon molar mass माली जी N mol है हमारे पास यह मैं क्या बात बोल रहा हूँ मालो benzoic acid लिया मैंने 122 gram तो mass पता है इसके अंदर fuel का तो molar mass से divide करके 1 mol लिकाल सकता हूँ मालो मैं 12.2 gram benzoic acid लेता तो 0.1 mol हो जाता जो heat release और यह total यह N mol release कर रहा है न तो एक mol कितनी release कर रहेगा लिए एक mol note किजी हां था टोटल heat capacity दी हूँ हो तो क्यों बराबर heat release C delta थी और अगर दोनों के अलग अलग data दी हूँ है bomb का मतलब mass bomb यानि mass of steel container steel box जो हमने रखा हुआ है जिसमें fuel रखा हुआ है अगर मुझे specific heat water और steel की दे दिये तो मैं इस फामूले का उसका लोगा मेर पाद दो चीज़ों और नहीं चाहिए mass water का और mass steel box का नहां रखकर मैंने heat निकाल ली total release by N mol ठीक है तो मैं कह सकता हूँ कि N mol releases N mol will release Q heat तो एक mol कितनी release करेगा Q upon इसको मैंने नाम दे दिया QV का QV क्यू रिखा मैंने क्योंकि जो यह combustion हो रहा है यह बंद container के अंदर हो रहा है close volume तो जो heat निकल रही है ना वो heat क्यू भी नहीं क्यलाएगी वो क्या निकलाएगी क्यू यह process constant volume process है और constant volume पे जो heat निकलती है उसे हम क्या नाम देते है delta E change in internal energy तो warm kalorimeter से मुझे किस चीज़ के बार हम पता लगेगा change in internal energy और मुझे क्या निकाला है delta H तो reaction हो रही है तो for a chemical reaction आपको याद हो हमने एक relation लिखा था delta H बरावर delta E plus delta NG RT समझे वा तो निकालना क्या है delta NG कहां से पता लगेगा reaction से जिसे suppose करो carbon को जलाया हमने ठीक ना minus 2H2O liquid तो delta NG निकाल सकते हो ना gas को consider करके कितना आएगा minus 2 ठीक अब यहाँ जो T आ रहा है यह T क्या है R तो gas constant हो गया T है surrounding temperature surrounding temperature surrounding temperature क्या मतलब है जहां पे bomb रखा हुआ है उसके आसपास का temperature समझे बाद है अब यहां से एक बाद हो समझे लो total heat release निकाल ली मैंने calculations और mole निकाल ली फ्यूल कितने लिया है weight gram, w gram या x gram upon molar mass weight upon molar mass से mole आगे N N mole release कर रहा है QE तो 1 mole release कर रहा है Q by N इसको मैंने sign दिया QE क्योंकि process constant volume है यहां जो combustion हो रहा है note कि combustion is taking place at constant volume combustion is taking place at constant volume to constant volume to constant volume पर combustion हो रहा है तो इसीधी इसीट को मैं क्या ना दे दूँ मुझे निकानला क्या है delta H तो delta H वराबर delta E plus delta NG RT delta NG हम reaction लिखके करेंगे करेंगे सबसे पहले हमें क्या दिया हुआ है यहां पर सिर्फ जूल और डिग्री संटिगेड है तो यह सिर्फ टॉटलीट की अपर सिती है और डेटा भी मुझे एक ही दिया हुआ है तो एक ही दिया हुआ है कम्प्लीट शी पहले तो मैं यह देखो, ठीक है, आप सब से पहले हम यह देखे हैं कि डेल्टाटी कितना है, टीवन तो है हमारे पास 25 डिग्री संटिकेर, और टीटू कितना है, 70, मुझे निकालना है डेल्टाटी, क्या इसको केल्विन में चेंज करें, जरूत नहीं है, ठीक न, इसका चे क्या है, तो कितना चेंज है, 50 डिग्री संटिक, या 50 क्या एक बात वो, डेल्टाटी मेरे पास है, और टोटल हीट कैपेसिटी मुझे दे दिया, 50 जूल पर डिग्री संटिकेर, अगर मैं दोनों को मल्टिप्लाइब कर दू, तो टोटल हीट रिलीस, सी डेल्टाटी यहां ने फ्यूल कितना लिया है, फ्यूल लिया है हमने 120, 12.2 ग्राम फ्यूल, बेंजर के सिट, तो इसके मौल गितना होगे बताईये, 12.2 अपॉन वन ट्वेंटी टो बराबर 0.1, अब हीट जो रिलीस हो रही है, 0.1 मौल चितने रिलीस कर रहा है, यह रिलीस कर रहा है क् यानिकि पच्चीस सो तो वन मॉल कितना करेगा ये रिलीस करेगा क्यों अपोने इन कितना हो गया ट्वंटी फाइव अपोन जीरो पॉइंट वन बरावर ट्वंटी फाइव थाउजन और आंसर किसमा आगया जूल तो पर मॉली निकालनी मुझे अच्छा ये क्यों बाई एँन को ये क्या लिख सकता हूं तो डल्टा एक आंसर क्या गया 25 थाउजन जूल या इसको लिख सकता हूं 25 किलो जूल अंसर आगया change in internal energy अब मुझे निकालना है change in enthalpy अब क्या पूछ है molar enthalpy यानि पर मोल के लिए निकालना है मुझे standard तो पर्मोलर ही होगा तो अब molar heat enthalpy निकालना है अब देखो ध्यार answer अलग改 अलग हो सकते हैं अगर enthalpy of formation बोलता सिर्फ तो total energy release हो रही न उसको change करता है delta H में लेकि molar पूछ रहा है तो फिर मुझे एक mol के लिए वैसे ही करना पड़ेगा अब एक mol के लिए अगर मैं देखू यहाँ पर तो molar heat enthalpy of formation delta H बराबर delta E plus delta NG RT यह तो ऐसा कैसा रख दूँगा है अगर यह जूल में है तो आर की मिली क्या लेनी चीए हुझे 8.314 temperature कौँ सा लो 25 degrees इंटेट पर अगमेशन करवा रहा है बाद में टेमपरेटर अंदर बढ़के 25 से पिच्छत तरुए तेकिन surrounding का temperature तो 25 ही है न तो यहां कितना लेना चीए मिझे 298 अकेला temperature जहां भी है उसको Kelvin में चेंज करना हो श्याग है 298 अब अगला काम क्या है delta NG कैसे निकलेगा reaction लिखें है पर solid से plus 15 by 2 O2 gas से 7 CO2 gas plus 3 H2O liquid अगला कितना अब delta NG सिर्फ गैस को चंसिडर करना है 7 minus 7.5 answer कितना अगया 0.5 यहां रख देंगे that this is 0.5 ठीक कि हहां से हम delta H निकाल लेगे molar heat enthalpy तो दो चीज़े पूर्च सकता है delta E और delta H जो कि हमने यहां सकता है यहां जो हम से पूचा है वो क्या चीज़ पूची है delta H combustion यही निकाल सकते हम तो delta H किसका निकला है combustion of this ठीक है तो this is delta H combustion formation निये यह कौन सा है combustion क्योंकि जला रहे तो energy कौन चीज़े होगी is a combustion हो तो यहां पर क्या करना है पनको यह formation निये यह कौन सा है combustion रख manner हम आप यही यहां बह। आप होगी से हम क्योंकिन को प्रूपश। कैन आप से हम आप यहाइड़ लगभी प्रूची को सावबगी किस्के आप ही ।